चैनित सांथियों दिल्ली के चांदली चौक से अलका लामबा बोल रही है मेरे पीछे आप लाल किला देख सकते हैं आज एक खबर आए सुबाव उठी तो खबर जो 30 पर यकीन में ही हो रहा था वो खबर को बिल्कुल मैंने पता करने की जब कोशिक्ष की क्या ये सच में हुआ है तो पता लगा हाँ सच में हुआ है क्या हुआ है हैदराबाद में हमारी बेटी दॉक्तर बेटी को सामूहिक बलात कार करके सिंदा चलाने वालों के सर पर हैदराबाद की पुलीस ने गोली मारती है चारों को मार दिया गया मैं सब को बढ़ाई देती हूँ, मैं मानती हूँ, मानवा अधिकार आयोग हो, तबी जबान पे पुलीस की इस कारवाई पर प्रश्न खुठ रहे होंगे, लेकिन, लेकिन, आधियाबादी, लेकिन उस पिता, उस भाई से पूछिएगा, उसे कैसा महसूस हो रहा है, जिसकी जिसकी बेटी को सामुहिक बलाकार करके जन्दा जलाया जा रहा था, उन्हें पूछिएगा, आज हैदराबाद की पुलीस की इस कारवाई के बाद, उन्हें कैसा महसूस हो रहा है, निर्भया की मा, निर्भया का पिता, दो हजार वारा से न्याये मांग रहे थे, आज उन आज ये देश की मांग थी, हमारी बेटियों को, हमारी बहनों को, आसुरवचित महसूस करवाने वाले, सामुहिक बलाकार करके जन्दा जलाने वालों के साथ यही हर्षोना चाहिए था, आज उन्हें, आज उन्हें सर पे गोली मार कर, चारों को खतम कर दिया गया है, मैं चाहिए डिली में नेर्भया में हो गया होता, तो हमारी अन्हेंदे की बेटि को, कल नहीं जलाया गया होता मुझे नहीं मालूम लोग इसे कैसे देखें गे कि अलका लाम जो विधायत रही वो इस तरीके का समर्थन कर रही है मैंने पहले भी दोराया मां हूँ किसी की बेटी हूँ किसी की बेहन हूँ मेरी बेटी नहीं है 22 साल का बेटा है कहकर आई थी अगर मेरा बेटा किसी बेटी पर किसी की बेटी पर आख उठाएगा तो पहली सजा देने वाली मां हलका हूँगी मैं हूँगी आज खुशी है रास्ता भेदराबाद की प्लीस ने क्या अपनाया मैं उस पे नहीं सोचना चाहती हूँ आदा देश नहीं सोचना चाहता वो भाई और वो फिता वो रास्ता नहीं सोचना चाहता नहीं पूचना चाहता जिसकी बेटीया बलातकार में आज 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 न्याय के लिए सालों से लड़ रही है वो सिरो मनजिल देख रहा है हैदराबाद की पुलीस ने क्या रास्ता अपनाया मत सोचिए मैंने ही सोचूँगी हाँ मनजिल यह है कि हैदराबाद के पास आमोई बलातकार करने वालों के सरवर हैदराबाद की पुलीस ने गोली मारकर उन चारों को खतम कर दिया है सलाम करती हूँ 26 जन्वरी आ रहा है, कहूंगी हैदराबाद के उन पुलीस वालों को इसी लाल किले से सम्मानित करने का समय आ गया है, आज गरिंदों में जो हमारी बहन बेट्टों को सामुईक बलातकार करके जन्दा जला रहे हैं, आज उनके मर में खौफ आएगा, आज उनके मर में डर प पुलीस ने एक शानदार काम किया, बलातकारियों को इनकाउंटर में चारों को मार गिराया, वरना लग रहा था, लग रहा था, दो हज़र बारह में निर्भ्यक को नहीं नहीं मिला, हैदराबाद की डॉक्टर बेटी को सामुईक बलातकार के बाद जन्दा जला दिया गय है, और सुबह की ये खबर हम सब के चहरों पर मुस्कान ले आई, लोग तंतर है, लोग तंतर है, हर तरह की सोच विचार है, कुछ इस काउंटर पे, इस इनकाउंटर है, दराबाद की पुलीस द्वारा किये गए, इनकाउंटर पे सवाल उठाएंगे, कुछ उनके तरीको पर सवाल आठाएंगे, पर मेरे जैसे लोग रास्ता नहीं, तरीका नहीं, मन्जिल क्या हासिल की, मन्जिल ये हासिल की, कि हैदराबाद की डॉक्टर बेटी का सामुहिक बलातकार करने, जंदा जलाने वालों के सर पे हैदराबाद की पुलीस ने गोली मारकर चारों को खत आएंगे कि अब लोग इस तरह के इंकाउंटर का समर्धन करने निकल पड़े हैं, अगर सरकारे सोही न रहती, पुलीस परिशाशन सोया न रहता, निर्भया के अबाद में सक्त कारवाईया की गई होती, फासी के तक्तों पर इने चड़ाया गया होता तरिंडों को, तो श शायद आजादराबाद की पुलीस को सत पर गोली मारने की ज़रूरत न पढ़े, शायद निर्भया की मा दरदर भटक रही, अपनी बेची के लिए, बेटियों के मूँ चुपाए जा रहे है, बेटियों के नाम चुपाए जा रहे है, उन्हें ऐसा महसूस किराया जा रहा बेटियों का क्या करसूर है, जिन बेटियों का कहते है, नाम मत जुबान से लीजिए, बेटी का नाम जुबान से लेंगे, तो आपके जबान गंदी हो जाएगे, उस बेटी का चेहरा चुपा दीजिए, जो बिचारी बलातकार की शिकार हुई, इसका चेहरा चुपा तो समाज में बैठे बेडिये, उस चहरे पर प्रशन उठाएंगे, बदल दीजे इन कानूनों को, आने दीजिए हमारी जबान पे उन बहादुर बेटियों के नाम, आने दीजिए उन चहरे, बहादुर बेटियों के चहरे देश के सामने, जो समावीत बलातकार के बाद भी खामोश महीं हैं, जो दुबाकी बेटियों के लिए नयाई की लड़ाई को लड़ रही हैं, उनका कोई कसूर नहीं है, पांच साल की बच्ची को नोचा जा रहा है, हम कहते हैं मार्शल ट्रेनिंग देंगे उन्हें, जूटो कराके सिखाएंगे उन्हें, पांच साल की मासू तुम बेटी को क्या सिखाएंगे यां, उन्हें सिखाने की जुरूरत नहीं है, सिखाने की दूसरों को ज़रूरत है, जो हमारी बेटियों को, हमारी बहनों को इतना आज आसुरफशित महसूस करवा रहे हैं, कि घर से पिता या भाई अपनी बहन को भेजते होई ही डर का म मुझे नहीं मालू, लोग कैसे देखेंगे कि अलका लांभा, दिल्ली विधान सभा की तुम विधायक रही, तुम से कम से कम ये उमीद नहीं थी मानवा आधिकार, आयोग जो पुलीस के हैदराबाद, पुलीस के इसका इंकाउंटर पे सवाल खड़ा कर रहे, मैं आप पे पक्ष की तरफ खड़ी रहोंगी, मैं हैदराबाद की पुलीस के साथ खड़ी हूँ, उनके द्वारा की गई कारवाई के साथ खड़ी हूँ, जो काम फास्ट्रेक कोट में, स्पेशल कोट में, कानूल आदालत सरकारों को करना चाहिए था, पिछले साथ-ाठ साल से देखा कि निरुभया से आज तो कुछ नहीं बदला, बदला होता, तो हमारी दो बेटियां, पिछले एक हफ़ते में हैदराबाद की डॉक्टर बेटी और उनके बेटी को सामुई पलातकार करके, जिन्दा जलाने की हिम्मत नाकी होती, अगर सबक मिले होते, आज मैं आप सभी से कहूंगी, इस वीडियो को शेयर करिएगा, आधी आबादी को ताकत मिली इन बेटियों को, उस पीता और भाई को आज उनसे पूछिएगा, मैं क्या सोचती हूँ, देश क्या सोचता है, हैदराबाद की पुलीस ने ठीक किया या गलत किया, हमसे मत पूछिए, क्योंकि वो हैदराबाद की पुलीस ने आसवा, इंकाउंटर करके, हैदराबाद की डॉक्टर बेटी के समुईक बलातकार के आरोपियों को, सर पे गोली मार के मार दिया है, चारो को, ये सही था या गलत था, ये उन पीता उस भाई, उस बलातकार की पीड़ता से पूछिएगा, ये स सही किया ये गलत किया, अगर वो कहती हैं सही किया, अगर उन्हें कहीं न कहीं इस बात का विश्वास आ रहा है कि न्याय होगा, और न्याय जंता के दबाव में होगा, सरकारों को करना होता, सरकारों को करना होता, तो आज ये सबना होता, सरकारे नपुनसक, हमारी बच्च सबक लीजी, अपनी वर्दी, अपनी कुर्सी, अपने पद, अपनी पर्मोशन, अगर फिक्र छोड़ दी होती, तो निर्भया को, हमारी बेटी को, याद है 2012, क्या नहीं किया इनों को ले, हमारी बेटी के साथ, आज़ो बेटी, दुनिया में नहीं है, उसके माबाप है, जो देन राAP रोज आना कोड पे तारीक पे तारीक, पे तारीक, तारीक, से गुजर रहे हैं, लेकिन अपनी बेटी निर्भया जो दुनिया में नहीं उसको नयाए नहीं दिला पा रहे हैं, प्रशन उठाएंगे अल्का लांबा को घेर लीजेड़ा कि अल्का लांबा ने समर्थन करके पुलीस की स्कारवाई का समर्थन करके अच्छा नहीं किया मुझे परवार नहीं मुझे जो महसूस हुआ नचांदनी चोक नेरी विधान सभा है पिता और भाई को यखीन दिलाय देश आजाद हूँ लेकिन हमारी चीन की बेटिव के पहरोगे बड़ी बीडियों को और सट्टेँ सक्ट कर दिया गया कि बेटियां आजाद होंगी, तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बेटियों में कमिया निकालिए, अरे बाप पे उंगली उठाईए, उस भाई पे उंगली उठाईए, अरे कैसा बाई है, अरे कैसा बाप है, कि वो भेजा था अपनी बेटी को बार, वो प्रशन दरिंदो नहीं उठाएंगे, वो प्रशन उस भाई बेटे पर और बहन पर उठाएंगे, लिकन आज आज जशन का महौल है, आप सभी को आमंत्रित करती हूं, बता लग जाएगी भारत की राजदानी दिल्ली में, लाल किले में, बेटियों की आजादी और सुरब्चा को लेकर, कि मेरा बेटा है, और बाइस साल का है, संसकार दिये हैं उसे, संसकार दिये हैं, बार बार उसको रोज जार दिलाती हूं, महिलाओं का सम्मान नहीं किया कभी, गल्ती से कुछ हो भी गया, तो ये मा तुमारे साथ नहीं खड़ी होगी, ये मा उस बेटी के साथ खड़ी उसे सुरक्षित महसूस कराओ। कि मेरे आस पास, ये नंगी भेडिये दरिंदेगे वाली हवस की नजर लेकर कोई नहीं एक सु मेरा बाई कड़ा हे, मेरा अपना कड़ा है, जो मुझे सुरक्षित महसूस करा रहा है, चाय में यहाँ पर। लोग कहते हैं अकेली गे हैं, भा इस भीड में हमारी बेटियां अकेली मैसूस करती है क्योंकि दरिंदों की वो नजर उपर से नीचे तर्पने कुरती है मैं आज आप सभी से कहूंगी दिन भर टीवी में डिबेट्स होंगी चर्चा होंगी पर मैंने यह साधन चुना है दस लाख से उपर फेस्बुक पे मेरे साथ लोग जुड़े होंगी सोचा है टीवी डिबेट में नहीं जाओगी टीयापी के लिए एजंडे लेकर बैटेंगी कोई पुलीस को गेरेगा कोई पलातकार की पीड़िता को गेरेगा कोई उसके मा उसके पिता उसके भाई पर प्रश्म उठाएगा कपड़े ऐसे क्यों पहने थे रात को बाहर के हो गई थी यह करवाने की जूद क्या थी समाज का भी दबाव आएगा मुझपे भी आया था दो दिन पहले एक मन चले ने कुछ फेस्बुक पे तसवीर डाली पूरा समाज आ गया अलका लामबा जी आप विधायक है चुनाव लड़ना है यहां पर पचास वोट है क्या करूं उसके खिलाब शेकायत वापिस लेली है लानत है भरत की राजदान बना सकते हैं आप यह सुचिए हमारे परिवार हमारे समाज हमारी पीड़तापत कितना दबाव बनता होगा शान से बैठे हैं सांसे बैठे हैं ADR का सर्वे चुनाव का सर्वे आया 2019 में देश में जिन सांसुदों को चुनकर संसद में पहुंचा दिया है ADR का सर्वे कहता है 45 प्रतिशत घंबीर अपराधी बलातकारियों को पार्टी ने टिकेट दिया हम सब ने वोट दिया आज वो हमारे सेर पर सांसद बनकर बैठे हैं और उन बलातकार के आरोपी ने आये मिलेगा सबसे पहले प्रधान मंत्री जी संसद से कहना चाओंगी कल आपने खाने के ओपर जो संसदों को सबसेड़ी मिलती थी वो खतम किया है उससे जादा बहुता होता कि जो हमारे संसद, जो हमारे विधायक, जो हमारे नेता बलातकार के आरोपी है जिन पर चार्चिटों के मु जो हbersción आरोपी हमारे विधायक सांसद बनकर हमारे नेता बनकर हमारे सर पर बैठी है, थोड़ी भी शरम होना स्तीफे दीते और बहर आ जाई रहतना नेम और शेल मैं बताहूंगी दूनिया को, कि वो कौन से सांसद है, वो कौन से विधायक है, वो कौन से हमारे नेता हैं, जिन्होंने अमरी बेटियों को नोचा, बलातकार किया, मातर अपनी सक्ता, अपनी कुर्सी के दम पर आज मामलों को दबा रहे हैं, परिवार के ओपर दबा बना रहे हैं, मुकदमे वापिस लीजे, नहीं तो उन्नाव की बेटी की तरह ट्रक के नीचे बाप को मरवा दिया, बेटी हेमस में बैठी है, पहले वाली उन्नाव की और आजवाली भी दोनों हेमस में, जंदगी मोट से गुजर रही हैं, और दोनों नेता, एक विधान सभा का सम्मानित सदस्य है, और दूसरा लोग सभा का सम्मानित सदस्य है, जिन पर आरोप लग रहे हैं कि ये दोनों कार्थी चोराई प्रफासिया दीजिए सब पे गोलिया मारिये यह अब तारीक पे तारीक भुखती नहीं जाती है बेटियां बहुत आस्व उक्षीत है आप सभी का धन्यवाद करती हूँ जितने लोग दें पूचे हैं